Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैंने और एक न्यू पापड़ का रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ पोहे से बहुत बढ़िया सा क्रिस्पी ये पापड़। पोहे से बनेगा लेकिन रियली बहुत ही टेस्टी बनेगा और परफेक्ट बनेगा। इतना क्रिस्पी बनेगा, चावल से भी बहुत ही बेहतर बनेगा ये पापड़। मतलब पोहे का पापड़ लेकिन रियली अलग टेस्ट आएगा। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। ये पोहे का पापड़ बनाने के सबसे पहले जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है पोहा। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे ले रही हूँ एक कप, मतलब हंड्रेड ग्राम जैसा मैंने यहाँ पे ले रही हूँ ये जाड़ा वाला पोहा। तो इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेती हूँ अच्छी तरह से। बहुत ही बढ़िया सा फाइन इसका पीसना होगा। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से फाइन मैंने इसको बारीक पीस लिया। अच्छी तरह से नहीं पीसेंगे तो क्या होगा, ये पापड़ बनाने में दिक्कत होगा, तो इसीलिए फाइन बारीक करना है। अब मैंने देखिए एक कप ये मेजरमेंट दिखा रही हूँ, एक कप मैंने ये बारीक किया हुआ है पोहा लिया, उसी हिसाब से मैंने पानी डालूंगी। मतलब एक कप बारीक पोहा के लिए मैंने डाल रही हूँ यहाँ पे छः कप पानी। पानी का मेजरमेंट भी बहुत ही परफेक्ट होना चाहिए, तो इसीलिए देखिए एक कप पोहा के लिए मैंने छः कप उसी कप के पानी डाल रही हूँ। खिड़की में ज़्यादा लाइट आ रही है तो इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट ही लग रही है देखने में। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने छः कप पानी डाल दिया। अभी भी मैंने पानी को मतलब गैस पे नहीं बैठाया, पहले ये पोहा को डाल दिया, अच्छी तरह से मिला लेती हूँ, उसके बाद मैंने गैस ऑन करूँगी। अगर गर्म पानी में ये पोहा को डालेंगे तो इसमें लम्स आ जाएगा, तो इसीलिए ठंडा पानी में पहले पोहा को डालना है, अच्छी तरह से मिलाना है, उसके बाद गैस का हीट ऑन करना। अभी इसको मैंने कम से कम दस मिनट तक पकाऊंगी। अच्छी तरह से ये पोहा पकेगा नहीं तो ये पोहा बनाने में मतलब पापड़ बनाने में दिक्कत होगा, वो पापड़ फट जाएगा और ये निकलेगा भी नहीं। तो इसीलिए कोशिश कीजिए अच्छी तरह से इसको पकाना। बेटा थोड़ा सा भी गाढ़ा हो जाएगा और अच्छी तरह से इसको पकाना बहुत ज़रूरी है। ऐसा फिर पापड़ फूलेगा भी नहीं और ये पॉलीथीन से निकलेगा भी नहीं। तो इसीलिए कोशिश कीजिए दस से पंद्रह मिनट अच्छी तरह से इसको पकाना। ये देखिए बहुत बढ़िया से उबाल आ रही है। अब मैंने यहाँ पर डाल देती हूँ थोड़ी सी जीरा और डालूंगी स्वाद अनुसार नमक और डालूंगी थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो आपका मनपसंद मसाला डाल सकते हैं, लेकिन नॉर्मली पापड़ में ये सब मसाला डाला जाता है। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी डाल देती हूँ। सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। ये देखिए बैटर का कंसिस्टेंसी ठंडा होने के बाद और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा और पूरा ठंडा होने के बाद ही मैंने इसमें पापड़ बनाऊंगी। तो इस बैटर को मैंने पंद्रह मिनट अच्छी तरह से मीडियम हीट में इसको पकाया। ये देखिए बैटर का कंसिस्टेंसी मैं दिखाती हूँ। ये देखिए चम्मच से मैंने जब उल्टा कर रही हूँ, ये देखिए अच्छी तरह से कोटिंग हो रहे हैं, मतलब ये परफेक्ट है। इसी तरह से आप लोग भी चेक कर लेना। अब मैंने इसको ठंडा होने के बाद ही पापड़ बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने धूप में पापड़ बना रही हूँ, तो एक पॉलीथीन रख दिया, उसके ऊपर डाल देती हूँ ये वाला बैटर। पोहा में इतना बढ़िया सा पापड़ बनेगा, देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। पोहा का पापड़ मतलब अलग ही एक टेस्ट होता है। जैसे नॉर्मली चावल का पापड़, सूजी का पापड़ हम लोग बनाती है, उससे भी बहुत बेहतर ये पोहा का पापड़ बनेगा। ये देखिए आपका मनपसंद साइज डाल सकते हैं। ये जो बैटर है बिल्कुल ही ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद ही डालना है, क्योंकि मैंने पॉलीथीन में डाल रही हूँ। अगर गर्मा गर्म ये बैटर पॉलीथीन के अंदर डालेंगे तो ये रिएक्शन हो जाएगा। तो इसीलिए कोशिश कीजिए बैटर थोड़ा सा पतला बनाना, क्योंकि ठंडा होने के बाद ही परफेक्ट हो जाता है। और ठंडा होने के बाद ही पॉलीथीन के अंदर मैंने डाल दिया। अब इस पापड़ को सूखने में एक दिन में सूख जाएगा, अगर धूप में सुखाना है तो। और इस वाला पापड़ को धूप में ही सुखाना है, क्योंकि धूप में नहीं सूखेगा तो ये अच्छी तरह से सूखेगा भी नहीं, क्योंकि ये बैटर जो है ये सुखाने का बहुत ज़रूरी है। फैन का पंखा के नीचे नहीं सूखेगा, पंखा के नीचे सूखेगा लेकिन टाइम ज़्यादा लगेगा। तो मैंने एक दिन अच्छी तरह से धूप दिखा दिया। अभी धूप का तेज बहुत है तो इसीलिए एक दिन में बहुत बढ़िया सा ये देखिए पापड़ सूख गया और कितना परफेक्ट बनी है रियली देखिए। और तलने के बाद इतना क्रिस्पी बनता है, ये देखिए अच्छी तरह से पापड़ सूख गया। अब मैंने फ्राई करके भी दिखाती हूँ ये पापड़। ये देखिए तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया, कितना बढ़िया सा फूल रहा है, लग रहा है कि पोहा का पापड़। आप लोग कम से कम एक बार घर पे बना के देखिए, रियली अलग टेस्ट बनेगा इस पापड़ में। मैंने बहुत सारा पापड़ चिप्स का रेसिपी ऑलरेडी शेयर कर चुकी है, आप लोग चाहे तो मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं, लेकिन ये वाला रेसिपी कम से कम एक बार ट्राई करके देखिए। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी देखने के लिए। देखिए कितना बढ़िया सा क्रिस्पी पापड़ बनी है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। सो आप लोग भी घर पे एक बार बना के देखिए, I hope सबको बहुत ही पसंद आएगा। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।